कॉंग्रेस विधायक नर्मदा प्रसाद प्रजापती मंगलवार को मदप्रदेश की पंदरवी विधान सभा के अध्यक्ष चुन लिए गया विधान सभा अध्यक्ष पद के लिए अपनी पार्टी के उमीदवार के नाम पर प्रस्ताव पेश ना करने को लेकर मुख्य विपक्षी दल बीजेपी ने सदन से वॉक आउट कर दिया और बीजेपी के सारे विधायक पैदल मार्च करते हुए राजभवन गए मुख्य प्रदेश की पंदरवी विधान सभा का अध्यक्ष चुन्ने मंगलवार को संसदिय कार्य मंत्री डॉक्टर गोविन सिंग ने कॉंग्रिस विधायक नर्मदा प्रसाद प्रजापती को अध्यक्ष बनाने के लिए प्रस्ताव पेश किया जिसके बाद चार और विधायकों ने इसका समर्थन किया इसके बाद बीजेपी ने पार्टी विधायकों और विजेशाह का नाम अध्यक्ष पद के लिए पेश करने के अनुमती मांगी लेकिन प्रोटेम स्पीकर ने साफ कह दिया पहले प्रस्ताव का निराकरण होने के बाद ही इजाज़त मिलेगी बस सदन में हंगामा शुरू हो गया बीजेपी सदस्यों ने इसे लोकतंत्र की हत्या बताया सदन की कारेवाही दो बार 10-10 मिनट के लिए स्थगित हुई तीसरी बार सदन शुरू होते ही पूर मुखमंतरी शिवराज सिंग चौहान ने इसे सदन आदिवासी का अपमान बताते हुए अपने साथियों के साथ सदन से वॉक आउट कर दिया बीजेपी के तमाम विधायक पैदल मार्च करते हुए विधान सभा से राजभवन पहुँचे इस मांग के साथ के अध्यक्ष दुबारा चुना जाए गदप्तेश की विधान सभा में लोग तंत की हत्या की गई है सम विधान की धजियां उड़ाई गई है इस पीकर महुदैक आज निर्वाचन था नाम प्रिस्तावित थे दो चार प्रिस्ताव सत्ता पक्ष की ओर से थे एक प्रिस्ताव हमारी तरफ से था कारी सूची में पांच वे इस्थान पर जिसका उल्लेक था उस नाम को मुझे प्रस्तावित करना था प्रस्तावित करने का अबसर ही नहीं दिया और निर्वाचन हो गया और घौसित कर दिये गए इस हंगामे के बीच सदन में 120 विधायकों ने इनपी प्रजापती के नाम पर मुहर लगा दी उधर कॉंगरिस ने इस जीत के बाद गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी ने उनके विधायकों को खरीदने की पुर्जोर कोशिश की शिवरा सिंग चौहान जी को माफी मागना चाहिए महामहिम राजपाल जी से कि उन्होंने बहुमत की सरकार को अल्पत की रूप में जो कहा है उन्होंने महामहिम राजपाल जी की अमानना की है शिरी बैजनात कुश्वा से उन्हें ले जाया गया दस किलूमीटर दूर ले जाकर एक धावे पर और उनसे कहा कि सौ करोड ले लो चार्टर प्लेन तयार है चलो हमारे साथ तुमारी बात कर देते हैं सरकार गिराओ और मंत्री बनो हलांकि कुछ जानकार ये भी कह रहे हैं कि कॉंग्रेस अपनी संख्या को लेकर आश्वस्त नहीं थी शायद इसलिए बीजेपी के प्रस्ताव को पहले नामांकन के साथ नहीं रखा गया 52 साल बाद मद्रपदेश विधान सभा के अध्यक्षपद के लिए चुनाव हुआ लेकिन एक ऐसा चुनाव जिसे विपक्ष ने लोकतंत्र के लिए काला अध्याय बता दिया और पूरा का पूरा विपक्ष सदन से बाहर चला गया बोपाल से कामेरा परसंटर जवान खान के साथ है नुरागद्वारी एंडी टीव इंडिया